नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम अक्षत शर्मा है। Welcome back to Rudra Tatva astrology. दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे मूलांक नंबर सात की। देखिए, सात मूलांक जो है वो केतु का मूलांक है। आपको मूलांक निकालना मैंने बता दिया, एक बार फिर से बता देता हूँ। अगर आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है उसकी जो डेट है खाली, उसको आप फाइनल कर लीजिए, उसको आप टोटल ऐड कर लीजिए। तो ऐड करने के बाद जो नंबर आएगा वो आपका मूलांक हो जाएगा। तो ऐड करने के बाद अगर आपका सात नंबर आता है तो आपका मूलांक हो जाएगा सात। भाग्यांक निकालने का तरीका यह है कि आप अपनी डेट ऑफ बर्थ को पूरा प्लस कर लीजिए और पूरी डेट ऑफ बर्थ को प्लस करने के बाद एंड में जो नंबर निकल के आएगा वो आपका हो जाएगा भाग्यांक। लेकिन मूलांक के अंदर ये होता है कि आपकी सिंपली जो डेट होती है उसको आप प्लस करने पे जो नंबर आता है वो मूलांक होता है। मूलांक दर्शाता है आपकी पर्सनालिटी, आपका बिहेवियर। देखिए, मूलांक की बात कर लेते हैं यहाँ पे सात नंबर की। सात मूलांक रिलेटेड है केतु देव से, और केतु जो है वो शनि देव का छाया ग्रह है। राहु की तरह भी यही काम करता है, लेकिन केतु और राहु में बस फर्क इतना है कि राहु वाले जो लोग होते हैं उनके पास में दिमाग बहुत होता है, पर वो एक्शन नहीं ले पाते, क्योंकि राहु के पास केवल सर है और केतु के पास धड़ है। तो ये बिना किसी बात के इनके अंदर एक जुनून रहता है किसी काम को करने का, लेकिन इनके पास में डायरेक्शन नहीं मिल पाती इनको सही। तो इनके अंदर जो क्वालिटी है तो वो ये है कि इनके पास एक्शन करने की पावर बहुत है, लेकिन इनके पास में डायरेक्शन नहीं है। तो डायरेक्शन के लिए इनको कोई गुरु बना लेना चाहिए, जैसे शुक्राचार्य केतु और इन सब के दानवों के गुरु माने जाते हैं। तो आप अगर कोई गुरु बनाएंगे तो आपको ज़रूर कोई गाइडेंस मिलेगी जीवन में। महीने की किसी भी सात तारीख को अगर आपका जन्म हुआ या फिर पच्चीस तारीख को आपका जन्म हुआ या फिर सोलह तारीख को आपका जन्म हुआ है तो आपका मूलांक हो जाएगा सात। तो आपके अंदर एक पर्सनालिटी बिहेवियर आपका थोड़ा हो जाएगा केतु देव जैसा। देखिए, केतु देव के अंदर बुराई ये है कि इन, इन्हें लंबी बीमारी के लिए कुंडली में देखा जाता है कि अगर किसी को लंबी बीमारी है तो ज़रूर उसका केतु मारक होता है या फिर नीच के घर में बैठा होता है। तो केतु से हम ये चीज़ देखते हैं नेगेटिव, लेकिन पॉजिटिविटी केतु के अंदर सिर्फ इतनी है कि ये एक बहुत अच्छी बात लेकर चलता है अपने साथ कि ये मोक्ष प्राप्ति करा देता है आपको। देखिए, केतु जो है वो संसार से, मोह माया से आपको छुड़ा करके मोक्ष प्राप्ति कराने के लिए भी जाना जाता है। तो केतु के अंदर बहुत अच्छी क्वालिटी होती है। तो केतु वाले जो लोग होते हैं, जिनका केतु या तो उच्च का होता है, योग कारक होता है, तो उनके अंदर आपको एक गुण देखने को मिलेगा कि वो दुनियादारी से सब दूर रहते हैं और उनके अंदर एक अलग ही चलने की उनके अंदर एक रहती है पर्सनैलिटी कि वो दुनिया से अलग चलते हैं और उनको एक मोक्ष प्राप्ति करनी है, भगवत प्राप्ति करनी है, ये भाव उनके अंदर रहता है। तो केतु के ये कुछ गुण हो गए। अब केतु के रुद्राक्ष की बात कर लेते हैं। देखिए, केतु देव का रुद्राक्ष है नौमुखी। नौमुखी जो रुद्राक्ष है वो केतु देव का रुद्राक्ष है। अगर आप केतु देव का रुद्राक्ष धारण करते हैं तो आपके जीवन में केतु देव से जुड़ी सारी जो दिक्कतें हैं वो कम हो जाएगी, क्योंकि केतु देव से लंबी बीमारी आपको मिलती है। अगर केतु देव आपके मारक या फिर कमज़ोर है तो आपको लंबी बीमारी लगने के चांस ज़्यादा है। तो ऐसे केस में आप नौमुखी रुद्राक्ष को धारण कर सकते हैं। नौमुखी रुद्राक्ष धारण करने से आप इस ग्रह को पॉजिटिव बना पाएंगे और उसके सारे नकारात्मक रिजल्ट आप कम कर पाएंगे। देखिए, राहु केतु का रत्न कभी धारण नहीं किया जाता है, उसको कभी रिकमेंड करना भी नहीं चाहिए, पर रुद्राक्ष जरूर धारण किया जा सकता है। रुद्राक्ष धारण करने से सारे जो नेगेटिव प्रभाव है वो खत्म हो जाते हैं। केतु के मित्र अंक कौन कौन से हैं? राहु का है पांचवा बुध देव का और छठा शुक्र देव का, सातवां केतु स्वयं और आठवां शनिदेव का। शत्रु अंक की हम बात कर लेते हैं यहाँ पे। शत्रु अंक हो जाएंगे यहाँ पे एक, दो, तीन और नौ। देखिए एक है सूर्य देव का, दूसरा है चंद्रदेव का, तीसरा बृहस्पति देव का और नौवां है मंगल देव का। तो ये हो गए इनके शत्रु अंक। शुभ दिन इनके कौन से हो जाएंगे? शुक्रवार और शनिवार। ये दोनों दिन जो है वो केतु के लिए शुभ माने जाते हैं। शुभ दिशा देखिए केतु की दो शुभ दिशा हो जाती है। एक हो जाता है नैऋत्य कोण जो कि राहु के लिए शुभ है और एक हो जाती है ईशान कोण, क्योंकि केतु मोक्ष प्राप्ति के लिए भी माना जाता है। देखिए केतु देव का उपाय यही है कि आप उनका रुद्राक्ष धारण कर लीजिए और साथ में आप शनि चालीसा का पाठ कर सकते हैं। देखिए शनि चालीसा का पाठ करने से आपके जीवन में केतु देव के जो बुरे प्रभाव है वो कम होंगे, क्योंकि शनि देव के अंडर ही केतु और राहु काम करते हैं। तो जो भी दंड देने का काम है हमारे जीवन में वो सारे ग्रह जो है वो शनि, राहु, केतु ये सब ग्रह ही है। तो इनको अगर आप सकारात्मक करना चाहते हैं तो आप शनि चालीसा का पाठ कर सकते हैं। शनि चालीसा का पाठ करने से ये ग्रह सकारात्मक हो जाएंगे और साथ में आप इनका रुद्राक्ष भी धारण कर सकते हैं जो कि है नौमुखी। दोस्तों अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करना ना भूलिए और साथ में चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देगा ताकि ऐसी और वीडियोज़ आप मिस ना करें।